राजस्थान में कुरोणा वैक्सीन की कमी के चलते बीते तीन दिनों में कुरोणा की रफ़तार कम हो गई है बुदवार को करीब 7 लाख डूल्स की खेप आने के बाद ठीके की सप्लाई केंद्रों पर की गई सप्लाई के बाद प्रदेश में वैक्सिनेशन ने फिर से रफ्तार पकड़ी है राजस्थान में अब तक 25 लाग से धिक लोगों को कुरोना का ठीका लगाया जा चुका है देश के करी 55 फिसिदी वैक्सिनेशन राजस्थान में ही हो रहे है ठीका लगाने के लिए बड़ी संक्या में बुजर्ग और 45 साल से धिक उम्र के गंभीर बिमारियों से पेडित लोग ठीका लगाने पहुँच रहे हैं जो खुद वैक्सिन लगवाने के बाद अन्य लोगों से भी वैक्सिनेशन करवाने की अपील कर रही है राजस्थान में कोरोना वैक्सिन की खेप पहुचने के बाद में एक बाद फिर से कोरोना वैक्सिनेशन के काम में तेजी आई है नीजी अस्पतालों में कोरोना वैक्सिन पहुच रही है जिस तरह से राजस्थान में कोरोना वेक्सिन की कमी के चलते नीजी अस्पतालों में सप्लाई कम हो रही थी अब वेक्सिन की सप्लाई पहुचने के बाद में एक वार फिर से शुरू आते वो हो चुकी है किस तरह से कितनी खेप अभी आ रही है और किस तरह से तैयरिया है वो की गई थी और अभी मोजुदा समय में किस तरह से वेक्षिन का काम चल रहा है वैक्सिनेशन का काम एक तारिक से शुरू हुआ तो एक तारिक से करीबन करीबन पूरे स्विंग में चल रहा था पर अचानक से जैसे दो-तिन दिन से कुछ कमी थी तो फोन सो काफी आ रहे थे कुछ लोग भी आके उनको वापिस भेजना पड़ा पर अब जैसे आज से वापिस से वैक्सिन मिली है तो वापिस से लोगों के काफी सुबह तक तो फोन थे जिनको हमें एक बार कहना पड़ा कि एक बार वैक्सिन आ जाए फिर हम आपको बुलाते हैं तो अब वैक्सिन आ गई है और लोगों को फोन पर हमने हां कर दिया है तो मैं मानता हूं कि करीबन आदे गंटे में करीबन पूरी जगा फुल हो जाएगी और वही दो से करीबन वैक्सिन रोज जो लग रही थी वैसे आज भी लगेंगी और लोगों का बहुत उस्सा और मन में उनके यह है कि वैक्सिनेटेड हो जाए हम भी ठीक रहे है हमारे घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं वो भी ठीक रहे है और कोई और को भी नहीं फैले तो लोगों के मन में एक भैवी है कि इसाब यह वापी से फैल रहा है तो लोग बड़े मतलब उत्सुक हैं इसको तुरंत लगवाने के लिए किस एज वर्क के लोगों को अभी वेक्सिन लगाने का काम किया जा रहा है किस तरह की वेवस्ता है वो की गई है म जो को अधो लगाया जा रहा है और हेल्ट वर्कार जो फरंट लाइन वक्रस उनके लगाया जाई रहा है यहाई कि सह सघार ने ज़म में डी का में मोदने मोजूदे आपको तश्विरों में हम दिखा रहा है किस तरह की वेवस्ता यों कि यह वेटिंग एरिया बनाया गया है रजिस्टेशन भी यहीं पर हो रहा है दरसल पहले रजिस्टेशन स्वास्ति वभाद की और से किया जा रहा था कोई लेकिन अब जो साट वर सेधिक और जो लोग उनका वेक्षिन रजिस्टेशन का कांप गया रहा है। सब्सक्राइबỡ का सब्सक्राइब सब्सक्राइब 25 फिस्दी जो एक्सिन का टीका करन हो रहा है वो राजस्थान में हो रहा है राजस्थान सरकार की ओर से भी लगता परियास क्या जा रहा है कि अधिक से अधिक लोग कोरोना का टीका लगाए और कोरोना संकर्मन से अपने आपको बचाएं और इसी को लेकर राजस्थान एक ऐसा राज्य है जहां 25 फिस दी जो टीका करनन हो रहा है वो राजस्थान में हो रहा है एक सिनकी खेप आने के बाद में फिर से उसी रबतार से राजस्थान में टीका करनन का वियान है शुरू से केमरा में नेमी चंद पांचाल के साथ मैं लोके शॉला एवन टीवी